नमस्ते सदा वसले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं हमारे यहाँ चर्च। हम चर्चों पर कई बार चर्चा कर चुके हैं ऑनरेबल हाई कोर्ट के एक ऑर्डर पर। हमें याद होगा कि पिछले वर्ष, मुझे जहाँ तक याद है अक्टूबर नवंबर 2021 का मामला था, बाद में वो हाई कोर्ट दोबारा रिव्यू में गया था और उसमें हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से कहा था कि ये जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी कि जो सांप्रदायिक केंद्र हैं, चाहे वो मस्जिदें हों चाहे वो ये चर्च हों, इन्होंने राज्य की संपत्ति कब्जा करके रखा है, इस पर इन्वेस्टिगेशन बिठाया जाए और इन संपत्तियों को राज्य अपने कब्जे में ले। इस बात को कोई बहुत बड़ा विषय नहीं था, एक कैथोलिक चर्च का मामला था और कैथोलिक चर्च ने ज़मीन बेच दी थी। तो उस मामले में हाई कोर्ट मामला गया तो हाई कोर्ट ने ये कहा था, हाई कोर्ट का जो ऑर्डर आया, हाई कोर्ट ने कहा इसमें कोई शक नहीं है कि डायसिस को, यानी कि जो वहाँ का बिशप होता है, उस बिशप को कंट्रोल करने का पूरा अधिकार होता है और वो अपने रिलीजियस मैटर्स अपने अपने हिसाब से उठा सकता है। लेकिन साथ में उसने लेकिन लगाया कि उसको संपत्तियां बेचने का कोई अधिकार नहीं होता है, कोई बिशप कोई डायस संपत्ति नहीं बेच सकता। संपत्ति चूंकि वो राज्य सरकार की संपत्तियां हैं और चर्चेस को उन संपत्तियों पर कोई अधिकार नहीं है। अब ये विषय मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था, पूरा एक्सप्लेन करने से मैं इसके उसके दोनों के लिंक भी आपको दूंगा। अगर क्रिश्चियन प्रॉपर्टीज़ के मामले में, यानी कि क्रिश्चियनों के कब्जे में जो प्रॉपर्टियां हैं उनके मामले को आप देखना चाहते हैं, पूरा सुनना चाहते हैं, तो दो लेक्चर, एक यही जजमेंट जो आज मैं कोट कर रहा हूं जो सुप्रीम कोर्ट में आया है इसकी पूरी डिटेल, और एक उससे पहले क्रिश्चियन प्रॉपर्टियों का क्या हुआ, वो दो लेक्चर में इसके नीचे जहां पर ये पड़ा हुआ है उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे, क्लिक करेंगे तो उसको पूरा सुनने को मिलेगा। और मुझे लगता है कि देश में जैसे वक्फों ने ज़मीनें कब्जा करके रखी हैं, वैसे ही डायसिस ने भी ज़मीनें कब्जा करके रखी हैं। डायसिस पर भी बहुत बड़े स्तर पर काम चल रहा है और ये सारी संपत्तियां भारत सरकार की संपत्ति है। उसका थोड़ा सा हिंट मैं यहाँ पर देता हूँ। भारत में जब क्रिश्चियन आए, क्रिश्चियन आए, मैं अंग्रेज आए नहीं कह रहा हूँ, मुंह से निकलता है क्योंकि बचपन से अंग्रेज अंग्रेज हमको सिखाया गया, आज भी लोग अंग्रेजी कहते हैं। मेरी नज़र में अगर आप मुस्लिम आक्रांता कहते हैं तो इनको ईसाई आक्रांता क्यों नहीं कहते? क्योंकि इन्होंने आकर यहाँ पर चर्च बनाए, इन्होंने यहाँ कर यहाँ पर आकर कन्वर्जन किया, इन्होंने हिंदुत्व के ऊपर हमला किया, इन्होंने भारत को एक क्रिश्चियन लैंड बनाने के लिए पूरी ताकत लगाई, मिशनरी के स्कूल, मिशनरी के अस्पताल और तमाम तरह के इंस्टीट्यूशंस खोले।
तो ये जो कंपनी आई थी, कंपनी काम तो ईसाइयत पर ही कर रही थी। अब चूंकि ईसाइयत पर काम कर रही थी इसलिए क्यों ना इसको ईसाई आक्रांता कहा जाए। सिस्टमेटिक तरीके से मुझे लगता है कि नेहरू ने उस समय अंग्रेज या उस समय जो कांग्रेस सामने थी, कांग्रेस चूंकि हम सब जानते हैं कि लाला लाजपत राय इसको safety valve of British government का कहते थे कांग्रेस को कि ये सेफ्टी वाल्व है। सेफ्टी वाल्व मतलब कुकर है ब्रिटिश गवर्नमेंट, और उसमें जब कोई कोई आ, वो गैस भरती है तो सेफ्टी वाल्व कांग्रेस है जो निकाल कर बाहर कर देती है। ये लाला लाजपत राय का अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट था। लाला लाजपत राय ये भी कहा करते थे कि कांग्रेस अंग्रेजों के इशारे पर काम करती है, इसलिए कांग्रेस ने जो शब्द स्वीकार किया या बोलना शुरू किया वो था अंग्रेज। उन्होंने उसको किसी भी तरह से ईसाई नहीं कहा, जबकि मुस्लिम आक्रांता भारत में आए तो हमने उनको मुस्लिम आक्रांता ही कहा। दोनों ही एक ही फुटेज पर हैं, बस मुस्लिम आक्रांता आक्रामक होकर कन्वर्जन कर रहे थे, अंग्रेज जिनको आप कह रहे हैं, ईसाई भी आक्रामक जब उनकी सत्ता रही आक्रामक होकर कन्वर्जन करते रहे। उसके बाद उन्होंने सॉफ्ट कॉर्नर अपनाते हुए लोगों को क्रिप्टो क्रिश्चियन और फिर क्रिश्चियन बनाना, ऐसा एक मोड अपनाया था। तो हुआ क्या था कि जब ईसाई भारत में आए तो उनकी सेना आई, उनका एडमिनिस्ट्रेशन आया, उनके लोग आए, तो अब वो कहाँ पर अपनी पूजा पाठ करें, इसके लिए सरकारी संपत्ति जो राज्य की संपत्ति थी, राज्य की संपत्ति पर उस समय चर्च खोले गए। जैसे जिलाधिकारी जहाँ बैठेगा तो जिलाधिकारी का अपना स्टाफ होगा, तो उसने जिले की संपत्ति में एक चर्च खोल लिया। ऐसे ही जो फैक्ट्रियाँ लगी तो जो फैक्ट्रियाँ खोली गईं उन फैक्ट्रियों में ही एक चर्च खोल लिया है, उसके बगल में चर्च की ज़मीन अलॉट कर दी। बच्चे पढ़ेंगे कहाँ, तो एक क्रिश्चियन कॉलेज शहर के बीचों बीच खोल दिया। बाकी जो जो लोग फौज में हैं, फौजी कहाँ कहाँ पर आराधना करेंगे, इसके लिए एसोसिएटेड चर्च सब कंटोनमेंट के अंदर खोले गए पूरे देश में। तो आप देखेंगे पूरे देश में जहाँ जहाँ कैंटोनमेंट है वहाँ पर क्रिश्चियन स्कूल, क्रिश्चियन मिशनरियों के स्कूल बने हुए हैं, और इसके अतिरिक्त वहाँ चर्च बड़े बड़े बने हुए हैं। वो चर्च भारत सरकार की संपत्ति है, चूँकि डिफेंस की ज़मीन भारत सरकार की ज़मीन होती है इसलिए वो भारत की संपत्ति मानी जाती है। चूँकि जब ईसाई यहाँ से चले गए, टेक ओवर भारत सरकार ने वापस लिया, तो चर्चों का टेक ओवर भी उसमें शामिल था। 1927 में अंग्रेज़ों ने बाकायदा, चूँकि वहाँ से मिशनरियाँ तमाम भेजी गई थीं जो यहाँ पर अपना जाल फैला रही थीं, लोगों को भड़का रही थीं, लोगों को हिंदुत्व से भटका रही थीं और देश समाज के अंदर हीन भावना पैदा करने के लिए जाति व्यवस्था पर हमला कर रही थीं। जाति व्यवस्था को ऐसा दर्शा रही थी कि जो छोटी जातियाँ, जो जातियाँ हैं वो छोटी हैं, और छोटी जातियाँ जिनके हाथ में सत्ता है वो बड़ी जातियाँ हैं, या जो सत्ता के इर्द गिर्द हैं वो बड़ी जातियाँ हैं, जो काम करने वाले लोग हैं वो छोटी जातियाँ हैं। जबकि भारत में ऐसी जातियों के भेद मिलते नहीं हैं अगर आप वेदों और पुराणों को देखेंगे तो।
लेकिन उन्होंने ये भावना पैदा करी और समाज के अंदर जाति आधार पर छुआछूत शुरू हो गया। सिस्टमेटिक तरीके से उस पर इतिहास लिखे गए और उसका साहित्य लिखा गया, साहित्य हमको पढ़ाया गया और फिर साथ में ऊंच नीचे और छुआछूत की राजनीति भारत में शुरू हो गई। इसका जो शुरुआत की वो मुसलमानों ने की, अंग्रेजों ने सिस्टमेटिक तरीके से क्रिप्टो क्रिश्चियन बनाने के लिए ये सब कुछ शुरू किया। इनके पीछे श्रेय अगर किसी को दिया जाता है तो मिशनरी के स्कूल, मिशनरियाँ, मिशनरियों के दवाखाने, ये सब बनाए गए। तो ये जो मिशनरी आई थी इन्होंने इनको जगह अलॉट करी थी कंपनी ने उस समय, सरकार से भी जगह मिली थी और इन जगहों पर इन्होंने अपने चर्च खोलकर दुकानें खोल ली थी। तो अब ये ज़मीनें तो चूंकि लीज की गई थी उस समय, या इसके अतिरिक्त जब अंग्रेज फुल फ्लैश अठारह सत्तावन में बैठ गया तो उसने ये ज़मीनें अपने लोगों के प्रार्थना स्थल के रूप में अलॉट कर ली थी या खोल लिया था सरकारी ज़मीन पर। जैसे आज किसी राज्य के सचिवालय में एक मंदिर खोलकर लोग पूजा करना शुरू कर दें, क्योंकि उसके अंदर लोग रहते हैं, कोई कॉलोनी सरकारी बनी हो, उस सरकारी कॉलोनी बनी हो, सरकारी अस्पताल बना हो या सरकारी कहीं रहने की व्यवस्था हो, सरकारी कार्यालय बना हो, वहाँ पर लोगों के हाथ जोड़ने के लिए मंदिर बना दिया गया हो। अब वो मंदिर, वो सरकार तो बदल गई, लेकिन मंदिर का पुजारी या जो चर्च बनाया गया या जो मस्जिद बनाई गई, वो मस्जिद कुछ रिलीजन वाले क्लेम कर देंगे ये मेरा है। वैसे ही उस समय का रिलीजन चूंकि ईसाई शासन था, इसलिए ईसाइयों ने अपने इर्द गिर्द सब कुछ ये बना कर रखा था। अब जब ईसाई यहाँ से चला गया तो ये संपत्तियां भारत सरकार को वापस आनी थी। लेकिन मिशनरियों के जो इंग्लैंड से, चर्च ऑफ इंग्लैंड से चलाया जा रहा था या कैथोलिक चर्च रोम से चलाए जा रहे थे, इन सभी चर्चों के लिए 1927 में चर्चेस ऑफ इंडिया एक्ट बना दिया था उन्होंने। और चर्चेस ऑफ इंडिया एक्ट बाकायदा ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास हुआ था और उस समय ये कहा गया था कि चर्चेस ऑफ इंडिया एक्ट जो बना हुआ है इसके तहत अब चर्च ऑफ इंग्लैंड से गवर्न नहीं होंगे, भारत में रहने वाले लोग जो ईसाई हैं, क्योंकि वो उनका कहना था हमने सही साठ संख्या यहाँ इकट्ठी कर ली है, कन्वर्जन अच्छा कर लिया है, तो यहाँ कुछ लोग वहाँ से आएंगे, बाकी यहाँ के लोग मैनेज कर सकते हैं, तो यहाँ भारत सरकार यानी कि उस समय की ईसाई सरकार इसको मैनेज करेगी। तो 1927 में ऐसा कर लिया गया। फिर जब अंग्रेज या ईसाई यहाँ से चला गया तो 1948 में 1927 वाला कानून भंग कर दिया गया और ये कहा गया नेहरू के द्वारा कि भाई ये जो चर्चेस ऑफ इंडिया एक्ट के तहत चर्च जो सरकारी रेगुलेशन में थे उनको मुक्त किया जाता है, अब वो स्वतंत्र हो गए। लेकिन सन उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ अड़सठ या पैंसठ की पैंसठ में इंदिरा गांधी सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया था, राज्य सरकारों से कहा था कि चूंकि चर्च की ज़मीनें सरकारी संपत्तियां हैं, चर्च स्वायत्त हैं, उनका जो बिशप बैठता है या उनका जो डायस बैठता है वो उस पर पूर्ण अधिकार रखता है, लेकिन संपत्तियों की जांच राज्य सरकार कर ले और राज्य सरकार उन संपत्तियों की जांच करके राज्य को, अगर वो संपत्ति राज्य की है तो राज्य उसको कंट्रोल करेगा और संपत्ति प्राइवेट है तो देखा जाएगा। कुल मिलाकर ये संपत्तियां किसी भी प्रकार से चर्चों की नहीं थी, चाहे वो रोमन कैथोलिक चर्च हो, चाहे वो चर्च ऑफ इंग्लैंड के चर्च हो या वो एसोसिएटेड चर्च हो। तो उन्नीस सौ अड़सठ का जो उन्नीस सौ अड़तालीस का जो रेगुलेशन है, 1948 में जब चर्च ऑफ इंडिया 1927 खत्म किया गया, उसमें इन चर्चों का वर्णन भी है, पूरी लिस्ट दी हुई है कि ये सरकारी चर्च हैं, ये सरकार है। अब इन चर्चों पर कभी ध्यान नहीं दिया गया तो बाद में डायसिस भारत में स्टैब्लिश हो गए। Churches of England in India, Pakistan, Burma, Sri Lanka, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनी। फिर चर्चेस ऑफ इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन बनी, फिर बाद में डायसिस बन गए। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन बनी, South Indian Church of India और नॉर्थ इंडियन चर्च। तो नॉर्थ इंडियन चर्च और साउथ इंडियन चर्च, ये दो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बनी। इन्होंने अपने डायसिस खोल दिए। इन डायसिस में बिशप बैठने लगा। बिशप चूंकि ना तो डायस इस, ना ही ये संस्था ना डायस, ये कोई इसके, इसके राइट नहीं रखते थे, लेकिन इन्होंने वो संपत्तियों पर चूंकि ये बैठे हुए थे, वो सचिवालय की जमीन थी या सरकार की जमीन थी, वहां चर्च बना हुआ था, उस चर्च में चूंकि ये बैठे हुए थे तो वो चर्च की जमीन सामने दिखाई दे रही, तो इन्होंने वो जमीनें बेचनी शुरू कर दी। ऐसा ही एक मामला केरला में चला गया था। केरला के हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को कहा था कि भाई ये चर्चेस सरकारी जमीनें हैं, सरकारी जमीनों को बचाया जाए। मामला अभी हम लोग उठाने का कारण यह है कि सुप्रीम कोर्ट में आ गया। सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई शुरू हुई। हालांकि इन्होंने मामला तो बहुत छोटा सा था, लेकिन वो अब कितना बड़ा हो गया ये सोचने की बात है। अब वो मामला इतना बड़ा हो गया है कि सुप्रीम कोर्ट में जिस चर्च के अगेंस्ट में ऑर्डर दिया गया था वो अकेला चर्च नहीं आया। अब बहुत सारे डायसिस, बहुत सारे, मैं कह रहा हूं बहुत सारे डायसिस अब सुप्रीम कोर्ट चले आए और उन्होंने कहा कि साहब ये जो ऑर्डर है, चाहे वो कैथोलिक डायसिस हों, एसोसिएट चर्चेज हों, या फिर तमाम तरह के बिलीवर्स, नॉन बिलीवर्स, कई तरह के चर्चेज ऑर्गेनाइजेशन इस तरह इस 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 धंधे में लगे हुए हैं, जिसको जो ज़मीन जहां मिलती है, जिस पादरी को पता लग जाता है कि ज़मीन सरकारी है और चर्च का अधिकार नहीं, वो अपनी एक अलग दुकान खोल लेता है, कभी वो कंपनी बनाकर खोलता है तो कभी वो सोसाइटी बनाकर खोलता है और वो बेचना शुरू कर देता है। दूसरा उस मामले को खोल इसलिए नहीं पाता क्योंकि वो भी चोर है। यानी कि दूसरा डायस जो फादर बैठा हुआ है, डायस बैठा हुआ है, बिशप बैठा हुआ है, आर्क बिशप बैठा हुआ है, जो भी उनके यहाँ बैठा है, वो दूसरा चूंकि चोर है, वो भी सरकारी संपत्ति को बेच रहा है, तो मामला खुल जाएगा। तो जिसके समझ में जो जहां आया, थोड़ा सा बड़ा हुआ, उसने संपत्ति बेचनी शुरू कर दी। दस बीस हजार करोड़, एक आध करोड़ नहीं, दस बीस हजार करोड़ रुपया उसने इकट्ठा किया और इकट्ठा करके निकल लिया इंग्लैंड या अमेरिका, और वहां बढ़िया अपनी कई पीढ़ियों की जिंदगी जिएगा। यानी कि ईसाई समुदाय आज भी भारत में संपत्तियां बेचकर उन लोगों को अपने यहाँ बुलाता है और भारत का धन ड्रेन करवा रहा है, जो कि धन उन्नीस सौ सैंतालीस तक खूब ड्रेन होता रहा। अभी भी वो प्रक्रिया चल रही है, बिल्कुल वैसे ही जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान बना, लेकिन पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के अंदर तमाम मुसलमानों ने वक्फें बनाई थी और वक्फें बनाकर वो चले गए, प्रॉपर्टियां यहाँ बेच बेच कर धन पाकिस्तान ले जा रहे हैं, या यहाँ पर वो अपने भाई बंधुओं को बिठाकर संपत्तियां उनके पास ही हैं, लेकिन पाकिस्तान भी बन गया तो फ्रेश लैंड मिल गई और यहाँ की भी जमीन मिल गई।
अब इसमें ये लोग सुप्रीम कोर्ट चले आए। सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने कहा 12 अगस्त 2021 को जो जजमेंट केरला हाई कोर्ट का आया वो जजमेंट ठीक नहीं है। हालांकि इन्होंने रिलीजियस, रिलीजियस सुप्रीमेसी स्वीकार की है, परंतु जमीन स्वीकार नहीं की। और जमीनों के मामले में इनका अपना कहना है कि हम लोग भारत के कानून से, बहुत महत्वपूर्ण है, हम लोग भारत के कानून से गवर्न नहीं होते, ऐसा ये कहते हैं। वो कहते हैं शॉर्ट में कैनन लॉ, कैनन लॉ से हम गवर्न होते हैं। अब कैनन लॉ के मामले में सुनिए, कैनन लॉ का मतलब होता है लॉ ऑफ चर्च, जो कि वेटिकन से होता है। वेटिकन ये कहता है कि जहां पर चर्च बना हुआ है वो जमीन चर्च की है, बिल्कुल वेटिकन की तरह कि वेटिकन सिटी एक सबसे संसार का छोटा देश है, वो रोम के अंदर है लेकिन स्वतंत्र है, उनका अपना लॉ होता है। उस जिस लॉ से वो गवर्न होते हैं उस लॉ को कैनन लॉ कहते हैं। वो है भले ही वहाँ रोम के अंदर, लेकिन वो रोम के कानूनों को नहीं मानते। वो कहते हैं हमारा अपना कैनन लॉ है। वैसे ही इनका कहना है कि हिंदुस्तान में भी कैनन लॉ है। हाई कोर्ट ने कहा था कैनन लॉ नाम की कोई चीज़ नहीं, भारत का संविधान ही सब कुछ है। भारत में जो कुछ भी है वो भारत के संविधान से चलेगा, कोई किसी भी प्रकार के दूसरे कानून से नहीं चलेगा, कैनन लॉ नाम की कोई चीज नहीं है। इस बात को लेकर ये लोग सुप्रीम कोर्ट आए। सुप्रीम कोर्ट ने अभी असमर्थता एकदम एकदम सुनने में दिखाई है और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हम जल्दी इसकी हियरिंग करेंगे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो ऑर्डर हाई कोर्ट ने किया है वो मैं मानता हूं कि सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन पेंडिंग थी और सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के दौरान, ये चर्चेस का मामला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान ही हाई कोर्ट ने इस प्रकार का ऑर्डर दिया है, ये मेरे ध्यान में है। लेकिन हाई कोर्ट ने तो मेरी नजर में कोई ऑर्डर ही नहीं दिया। हाई कोर्ट ने कहा कि भाई इन पर इन्वेस्टिगेशन कर लिया जाए, इन्वेस्टिगेशन करके इन संपत्तियां जो जो इन लोगों ने संपत्तियां, सरकारी संपत्तियां कब्जे में करके रखी हैं और उसको बेच रहे हैं इलीगली, इनको वापस ले लिया जाए। ये संपत्तियां राज्य की संपत्तियां हैं, राज्य की संपत्तियां राज्य के पास होनी चाहिए। राज्य की संपत्तियों पर किसी प्रकार का कोई कैनन लॉ लागू नहीं होता। जैसा ये लोग कह रहे हैं कि कैनन लॉ से हम गवर्न होते हैं, तो उनका कहना है कि राज्य में कोई कैनन लॉ नाम का लॉ नहीं है, भारत में तो केवल भारत का कानून है और भारत के कानून के अनुसार ये संपत्तियां राज्य की संपत्तियां हैं। ये जो लूट खसोड़ मचा रखी है रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से, तमाम सोसाइटी बनाकर, तमाम मस्जिदें बनाकर, तमाम वक्फ बोर्ड बनाकर और तमाम तरह के मदरसे उदरसे, चर्च चर्च के स्कूल बनाकर, ये सब वापस लिया जाए। इन पर सब पर राज्य का अधिकार है, राज्य सरकार इस पर इन्वेस्टिगेशन लिखे। अब मुझे लगता है कि राज्य सरकार अगर किसी मामले में इन्वेस्टिगेशन करता है तो उस इन्वेस्टिगेशन से किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, और इन्वेस्टिगेशन से समस्या सिर्फ उसको हो सकती है जो दोषी है, जिसको लगता है कि अगर इन्वेस्टिगेशन हो गया तो सारा खेल खुल जाएगा। तो मामला सिर्फ एक चर्च का था, लेकिन केरल के कई चर्चेस, कई डायसेस सुप्रीम कोर्ट चले आए। इसके अलावा देश के अन्य कोनों के भी तमाम तरह के डायसिस सुप्रीम कोर्ट चले आए और वो कहते हैं कि इस ऑर्डर पर स्टे दिलवाया जाए और इस स्टे में ये लिखा जाए कि ये जो डायसिस के पास जमीनें हैं, इन जमीनों पर कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकता, इन जमीनों पर कोई कानून लागू नहीं हो सकता, राज्य सरकार इस पर एक्टिव नहीं हो सकती, राज्य सरकार इसको चेक नहीं कर सकती, राज्य सरकार का कोई अधिकार इस पर नहीं होता। अब चूंकि इनका कहना है कि राज्य सरकार का कोई अधिकार इस पर नहीं होता है, इसलिए हम कैनन लॉ से गवर्न करते हैं। हमारा लॉ तो वेटिकन से डील होता है। वेटिकन जैसे इसको, वेटिकन ने एक ऑर्गेनाइजेशन बना रखी है, उस ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से इसको हम डील करते हैं। और चूंकि वो ऑर्गेनाइजेशन डायसिस को पावर देती है, बिशप को पावर देती है, इसलिए इस प्रकार की जमीनें बेचने, रखने, संरक्षण करने या जमीनें खरीदने का अधिकार डायस को होता है। और चूंकि डायस को अधिकार वेटिकन ने दे रखा है, इसलिए भारत सरकार या राज्य सरकार इसमें इंटरवेंशन नहीं कर सकती। हाई कोर्ट का ये जो ऑर्डर है वो अवैधानिक है, ये हमारे कानून कैनन लॉज के विरुद्ध है और भारत में आज भी कैनन लॉ से भारत गवर्न होता है, इसलिए इस ऑर्डर को स्टे कर दिया जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने, जैसे मैंने कहा कि असमर्थता जताते हुए कहा है कि हम कुछ समय लेंगे और अभी इतनी जल्दी सुनवाई नहीं हो सकती राज्य सरकार, तो इन्होंने कहा कि साहब इस पर ऑर्डर, इस ऑर्डर पर ही स्टे कर दीजिए। तो उन्होंने कहा इस पर स्टे करने का कोई अभी मतलब नहीं होता, अभी तो हम पूरी की पूरी प्रक्रिया को इसमें चेक करना चाहते हैं कि वाकई में सिचुएशन क्या है, इन जमीनों का मामला क्या है। मुझे लगता है राज्य के जिन लोगों के पास भी इस प्रकार का डेटा है, जिन लोगों के पास इस प्रकार की रिसर्च है, उन ऑर्गेनाइजेशंस को इन ऑर्गेना-, इन मामलों में सुप्रीम कोर्ट में इंटर ए, ए, सुप्रीम कोर्ट में इंटरवेंशन करना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में इंटरवेंशन करके इनके बारे में सरकारों को संज्ञान में लेना चाहिए कि संपत्तियां सब राज्य की संपत्तियां हैं। मिशनरी का कन्वर्जन का पूरा का पूरा खेल यहां पर समाप्त हो सकता है और इसी की तर्ज पर वक्फों पर वक्फों पर ऑर्डर हो सकता है। और जो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो हिंदुओं की हैं, मुसलमानों की हों, ईसाइयों की हों, यहूदियों की हों, पारसियों की हों, किसी की भी हों, जो राज्य की संपत्ति है वो राज्य के पास वापस आनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।